Shut up and sit down.
चलिए आइए अब हम लोग पढ़ते हैं आउटसोर्सिंग के बारे में, जिसको हिंदी में बाह्य स्रोतीकरण कहते हैं। ये ध्यान से शब्द को ध्यान दीजिए, बाह्य स्रोतीकरण। Outsourcing is any task, operation, job or process that could be performed by employees within your company but is instead contracted to a party for a significant period of time. बाह्य स्रोतीकरण ऐसा कार्य, प्रकार्य अथवा प्रक्रिया है जिसका निष्पादन आपकी कंपनी के कर्मचारियों द्वारा किया जा सकता था, परंतु बजाय इसका अनुबंध, जिसको ठेका कहते हैं, एक विशिष्ट अवधि के लिए किसी अन्य पक्ष या संस्था को दिया गया है। Hiring a temporary employee while your secretary is on maternity leave is not outsourcing. आपकी सचिव के प्रसूति अवकाश पर चले जाने पर किसी अस्थायी कर्मचारी से कार्य कराना बाह्य स्रोतीकरण नहीं है। In addition, the functions that are performed by the other party can be performed on site or off site. इसके अलावा अन्य पक्ष द्वारा निष्पादित किए जाने वाले कार्य कार्यस्थल पर अथवा कार्यस्थल से परे निष्पादित किए जा सकते हैं। देखिए, आउटसोर्सिंग को सिंपली अगर आप समझना चाहें, मान लीजिए आप एयरटेल कंपनी के मालिक हैं या तो वोडाफोन कंपनी के। अब आपके पास करोड़ों कस्टमर है, हर कस्टमर का कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो सकता है। मान लीजिए एक करोड़ में से एक लाख कस्टमर का हर रोज कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो रहा है, तो जो एयरटेल ऑफिस है या वोडाफोन ऑफिस, वो आउटसोर्सिंग करके रखे हैं। मतलब वो जो कॉल आ रहा है उसको दूसरे कंपनीज को बोले हैं कि आप लोग हमारा कॉल्स को देखिए। ये हुआ सिंपल मीनिंग आउटसोर्सिंग का, जहां पर ये काम आप खुद से भी कर सकते थे, लेकिन आप खुद से ना करके किसी और कंपनी से या किसी और लोगों से जो आपके व्यवसाय के लोग नहीं है, आपके कर्मचारी नहीं है, उनको आप काम ठेके पर दे देते हैं। The most common model of outsourcing that is in the news today refers to jobs that are being sent overseas to countries like India or China. बाह्य स्रोतीकरण का सर्वमान्य प्रतिमान जो आजकल समाचारों में है के अनुसार बाह्य स्रोतीकरण का अर्थ है कार्यों को विदेशी फर्म जैसे चीन से कराना।
यह भारत से भी कराया जाता है। हमारे यहाँ बहुत सारे ऑफिसेज हैं जिनको हम लोग कॉल सेंटर्स के नाम से जानते हैं, ये आउटसोर्सिंग होते हैं। This is more commonly called offshoring. Example include telephone call centers, tech support and computer programming. Outsourcing has been around as long as work specialization has existed. Customized offshore outsourcing solutions have created the need of established business processing outsourcing B P O methodologies. इसे सामान्यतः अपतट कहा जाता है। इसके उदाहरण हैं टेलीफोन कॉल सेंटर, तकनीकी सहयोग तथा कंप्यूटर कार्यक्रमण। कार्य विशिष्टीकरण के अस्तित्व के साथ ही बाह्य स्रोतीकरण का उदय हुआ। विशिष्ट रूप से तैयार अपतट बाह्य स्रोतीकरण समाधानों ने व्यवसाय प्रक्रिया बाह्य स्रोतीकरण क्रिया प्रणाली के आवश्यकताओं को जन्म दिया। Business process outsourcing B P O is the contracting of a specific business task such as payroll to the other party's service provider. Usually, B P O is implemented as a cost-saving measure that a company requires to maintain its position in the marketplace. In this unit or lesson, you will study about the concept and importance of business process outsourcing B P O and knowledge process outsourcing K P O. व्यवसाय प्रक्रिया बाह्य स्रोतीकरण बी पी ओ का अभिप्राय है किसी अन्य सेवा प्रदाता पक्ष को अनुबंधित करना। सामान्यतः व्यवसाय प्रक्रिया बाह्य स्रोतीकरण को लागत बचाने के एक उपाय के रूप में लिया जाता है ताकि एक कंपनी बाजार में अपनी स्थिति बनाए रख सके। इस अध्याय में आप व्यवसाय प्रक्रिया बाह्य स्रोतीकरण की संकल्पना तथा उसके महत्व और ज्ञान प्रक्रिया बाह्य स्रोतीकरण के बारे में पढ़ेंगे। देखिए, बी पी ओ में क्या होता है, या तो आप प्रोडक्ट्स बेचते हैं या तो आप लोगों का प्रॉब्लम सुनते हैं। के पी ओ में आप लोगों को कुछ नॉलेज देते हैं। ये क्या है इसके बारे में आगे के वीडियोस में हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे।